दोस्तो सार्क मचली के लगभग 400 प्रजातिया प्रित्वी पर पाई जाती है सार्क प्रित्वी के महसागरों में 450 मिलियन वर्सों से रहती आ रही है इस तरह से यह डायनासूर से भी पुरानी है सार्क मचली का आकार 6 इन से 46 फिट तक हो सकती है अलग-अलग प्रजातियों कि सार्क की अकार अलग-अलग होती है दोस्तो आपको बता दे कि सार्क की समानता आयों 20-30 वर्सों लेकर 150 वर्सों तक हो सकती है मनुस्त के पूरे जीवन काल में दो ही बार दात निकलते हैं लेकि सार्क के साथ ऐसा नहीं इसके दात टूटते रहते हैं और नाय दात निकलते रहते हैं सार्क के बच्चे के जन से ही पूरे दात होते हैं इस तरह से वो जन से ही आकरमन के लिए तैयार होती है और दोस्तो आपको बता दे कि सार्क मचली को साइलेंट किलर के नाम से भी जाना जाता है सारक अपना सिकार ढूणने के लिए आंखों का नहीं बल्कि सुगने के सक्ती का इस्तवाल करती है इस मचली को पानी में इंसानों से दस होना बेतर देखनी के सक्ती होती है सारक के सुनने के सक्ती अथित्यव्ड होती है यह लावक 3000 फिट की दूरी से भी आवाज को असानी से सुन सकती है सारक की अदास्त बहुत अच्छी होती है यह अपने बच्चों को उसी अस्थान पर जन्म देती है जहां इनका खुद का जन्म हुआ होता है